हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है सिद्धार्थ और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बात करने वाले हैं इस Royal Enfield के 2ndservice के बाद कैसी इसकी परफॉर्मेंस है, क्या रिव्यू है इसके और मतलब 2ndservice में इसमें क्या क्या हुआ, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। आ, मैंने सेकंड और 2ndservice मैंने कहाँ से कराई, कितने की कराई और कितना खर्चा है उसमें, ये सब पूरी बातें करेंगे। तो चलिए इसी पे बात करते हैं। तो ये है मेरी Royal Enfield Classic 350 Reborn gun metal grey colour में। तो इसकी 2ndservice हो चुकी है और 2ndservice भी मैंने Royal Enfield के आशीष मोटर्स रीवा वहीं से कराई है, मतलब मैंने कहीं बाहर से नहीं करा। और 2ndservice में भी इसके ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ है। इसका पहली बात तो ऑयल चेंज हुआ है और दूसरा ऑयल फिल्टर और तीसरा है इसका नॉर्मल जो छोटे मोटे स्क्रू बोल्ट्स वगैरह ढीले होते हैं वो टाइट होते हैं आपके। बाकी इंस्पेक्ट किया जाता है, अगर कोई और आपके में दिक्कत है तो वो आप आ, करवा सकते हैं। बाकी मेरे में तो ऐसी अभी तक कोई दिक्कत थी नहीं तो मुझे मैंने करवाई नहीं। बस हाँ, एक दिक्कत थी मेरे में कि मेरे मुझे लगता था मेरे सम्प गार्ड से आवाज़ आती है, बट वो सम्प गार्ड की आवाज़ नहीं थी, वो मेरे यहाँ ये यहाँ पे टच करता था, मतलब ये चीज़ इसमें टच करती थी। इधर साइड से शायद आपको क्लियर दिखाई दे, ये यहाँ पे, यहाँ पे जूम, ये, ये इसी वजह से वहाँ पे स्क्रैचेस आ गए। ये चीज़ इसमें टच करती थी, इसकी वजह से ये जब भी किसी ब्रेकर वगैरह में जंप करता था तो आवाज़ आती थी। तो और बाकी वैसी कुछ इसमें अभी तक मुझे नहीं लगा कि और कुछ ज़रूरत थी। इसका टोटल जो सर्विस कॉस्ट आया है वो आया था मुझे तेरह सौ अंठावन रुपये का, जो कि इसके था 1.7 लीटर जो इसमें ऑयल डलता है, ऑयल फिल्टर, बस इतना ही। चेन वगैरह मैंने क्लीन नहीं करवाई थी क्योंकि मैंने पहले ही करवा ली थी और मैं खुद से भी कर लेता हूँ, तो चेन वगैरह मैंने क्लीन नहीं करे थे। अगर आप करवाएंगे तो उसका अलग से चार्ज होता है और एक्स्ट्रा जो भी आप करवाएंगे उसका चार्ज होता है। सर्विस मतलब सर्विसिंग का कोई चार्ज नहीं होता, मतलब लेबर कॉस्ट आपका नहीं लगता है क्योंकि वो आपकी चार सर्विस तो आपकी फ्री रहती है। तो आपके सिर्फ जो इसमें एक्स्ट्रा लगेगा सामान, मतलब पार्ट्स लगेंगे या कुछ लगेगा तो उसका आपको चार्ज देना रहता है, बाकी एक्स्ट्रा कोई और चार्ज नहीं रहता है। और अभी गाड़ी की हालत ख़राब है क्योंकि मैं घर गया हुआ था, अभी घर से वापस लौट रहा हूँ। तो बाइक धुली थी लेकिन ये है कि गंदी हो जाती है धूल वूल में, तो वापस से धुलाई करवानी पड़ेगी रीवा जाकर।
और और वैसे कोई दिक्कत अभी तक मुझे फेस नहीं की मैंने कि इसमें मुझे कोई और दिक्कत फेस करने को मिली हो। ब्रेक्स वगैरह भी अब सही से काम कर रहे हैं मतलब पहले थोड़े थे कि ब्रेक सही से नहीं लगते थे, लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि मतलब ब्रेक्स ठीक लग रहे हैं पहले के मुकाबले, फ्रंट वाले भी, बैक वाले भी। और एक मेन बात जो मुझे इसमें सबसे मतलब ख़राब लगी वो है इसका ये फ्यूल मीटर, जो कि इनएक्यूरेट बहुत ज़्यादा है ये। इसमें कभी फुल बता देगा, कभी कम बताएगा, कभी ज़्यादा बताएगा, कभी पचहत्तर साठ किलोमीटर पे ही दो आ, मतलब कम हो जाते हैं इसमें। तो ये बहुत ही ज़्यादा इनएक्यूरेट है मतलब थोड़ा इसमें ध्यान देना चाहिए Royal Enfield को। और कुछ करके मतलब इसको एक्यूरेट बनाएँगे तभी चलेगा, नहीं तो इसके अगर भरोसे चलेंगे तो हम तो कहीं जा ही नहीं पाएँगे, क्योंकि कभी भी रिज़र्व बता देता है। अगर मतलब आपका लास्ट पे चल रहा है तो आपको कभी भी रिज़र्व बता देगा, कभी भी रिज़र्व से हट जाएगा। तो एक्यूरेट तो बिल्कुल नहीं है। तो थोड़ा उसमें <clears throat> शायद सेंसर की खराबी हो या कुछ ऐसा जिसकी वजह से वो एक्यूरेट नहीं बता रहा हो तो वो एक कुछ चेंज करने की ज़रूरत है उसमें मतलब सुधार करने की ज़रूरत है। ये मुझे बस एक कमी लगी इसमें, इस बाइक में। बाकी और तो कमी नहीं लगी। हाँ मैट कलर है तो स्क्रैचेस नॉर्मली कम आते हैं, लेकिन यह है कि प्रोटेक्ट ज़्यादा करना पड़ता है इन्हें, क्योंकि मैट अगर आपका फेड हो जाएगा मतलब शाइनी शाइनी अगर हो जाएगा तो वो फिर वापस से नहीं हो पाएगा। जैसे मेरा यहाँ पे थोड़ा शाइन कर रहा होगा, यहाँ पे ये पार्ट, अब यहाँ पे बैठता हूँ तो जब खड़ा वड़ा होता हूँ तो पैर यहाँ पे टच होता है, उसकी वजह से ये पार्ट दोनों साइड का शाइनी हो गया है। और इधर बाकी नॉर्मल है मैट में, पूरी टैंक भी मैट में है। यहाँ पे तो हल्का हल्का शाइनी हो गया, तो ये वापस से अब कभी मैट नहीं हो पाएँगे। बाकी टैंक तो पूरी मैट ही है, लेकिन जो शाइनी पार्ट है उनमें ये जैसे ये है, आगे का ये है, इनमें स्क्रैचेस ज़्यादा आते हैं तो इनकी थोड़ी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। मतलब केयर तो मैट की करनी पड़ती है ज़्यादा, लेकिन इनकी भी बहुत ज़्यादा केयर करनी, क्योंकि अगर इसमें धूल लगी हुई है आपने किसी भी, जैसे कि इसमें धूल लगी हुई है और आपने किसी भी नॉर्मल कपड़े से ऐसे पोंछ दिया तो इनमें छोटे छोटे स्क्रैचेस आ जाते हैं, जो कि अभी तो मेरे में कम है तो विजिबल नहीं है, तो नहीं दिख रहे हैं। <clears throat> सबसे और सबसे ज़्यादा स्क्रैच अगर आते हैं तो इस पे आते हैं, इस पे बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस हैं। जबकि मैं इसको माइक्रोफाइबर क्लोथ से ही पोंछता हूँ, फिर भी इस पे इतने ज़्यादा स्क्रैचेस हैं कि हटते ही नहीं है वो। मतलब <clears throat> नॉर्मली मैंने इतना कभी हार्डली भी नहीं पोछा, अगर हार्ड से पोछा होता तो इसको भी पोछता ना, लेकिन इसको इतना हार्ड भी नहीं पोछा, फिर भी स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा हैं इसमें और वो देखने में भी ख़राब दिखते हैं। और जब मैंने इसकी 2ndservice कराई थी तब ये इकतीस सौ किलोमीटर चली थी। फ़र्स्ट सर्विस जब हुई थी तो 500 किलोमीटर पे हुई थी, तो करीब 2500 ही किलोमीटर चली थी। बट मैंने सोचा कि ऑयल चेंज करवा देता हूँ, क्योंकि अब नेक्स्ट सर्विस जो है तो दस हज़ार किलोमीटर पे होगी। तो पता नहीं कब हो, वैसे तो छः महीने बाद ही होगी, मतलब दस हज़ार तो मुश्किल ही है चल पाएगी, क्योंकि चलाता कम ही हूँ मैं। अभी नहीं चल पाई थी छः महीने में, ये सिर्फ तीन हज़ार गई है। तो यही है कि बाइक कम चल रही है, लेकिन मैंने सोचा कि भले कम चल रही है लेकिन ऑयल चेंज करा लूँगा, ज़्यादा सही रहेगा। आगे पता नहीं कब चेंज होती है, मतलब टाइम से ही कराऊँगा, लेकिन यह है कि मैंने को लगा चेंज करा देना ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि जो भी हो नई बाइक में जितना सही रखोगे तो सही रहेगा। बाकी ऑयल भी था तो थोड़ा काला हो ही गया था। मैंने वीडियोस बनाए थे लेकिन उसमें क्या था कि थोड़ा वॉइस जो है इधर उधर हो गया था, तो मैं ट्राई करूँगा कि जो होंगे तो मैं उनको डाल दूँगा एक मतलब वीडियो बना के सर्विस का। और अभी ये करीब चल चुकी है, और अभी ये करीब चल चुकी है तीन हज़ार सात सौ अंठानवे, जो कि करीब सात आठ सौ किलोमीटर, मतलब जितने थी पहले उससे ज़्यादा ही चल चुकी है, छः सात सौ किलोमीटर, क्योंकि घर गया हुआ था तो आने जाने में घूमने में इतना चल गई है। और बाकी इसकी और परफॉर्मेंस तो मुझे सही लगी, क्योंकि मुझे अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है, मतलब मेजर दिक्कत तो कोई नहीं आई है। छोटी मोटी दिक्कतें थी जो कि यही आवाज़ जो यहाँ से आती थी, जो ये मडगार्ड उसमें टच होता था, और बाकी वैसी कोई दिक्कत नहीं थी। तो मेरे लिए तो बहुत सही बाइक है, क्योंकि चलने में भी बहुत अच्छी है, कंफर्टेबल है। लॉन्ग राइड्स में भी मतलब जाता रहता हूँ, करीब रीवा सीधी जाता रहता हूँ तो सौ किलोमीटर तो पड़ जाता है, तो सौ किलोमीटर आना जाना तो कंफर्टेबल ही रहता है। ऐसा कुछ मुझे बैक पेन या कुछ ऐसा फील नहीं हुआ, मैं तो बहुत बार आ जा चुका हूँ। तो आ, सही है इनका ये मतलब। <clears throat> और मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि इधर साइड में मैं एलईडी दो बार तीन बार लगवा चुका, लेकिन इधर साइड जो एलईडी लगती है फ्यूज़ बहुत जल्दी हो जाती है। इधर की नहीं होगी, लेकिन इधर की जो एलईडी है बहुत जल्दी फ्यूज़ हो जाती है। मैंने तीन बार चार बार चेंज करा चुका मैं, तो मुझे लग रहा है एलईडी इसमें सक्सेस नहीं है या क्या दिक्कत है पता नहीं। इधर ही साइड की फ्यूज़ होती है, इधर की नहीं होती है। तो अगर नहीं होगा तो फिर वापस से हेलोजन ही लगा दूंगा, क्योंकि इतनी अब एलईडी बार बार थोड़ी चेंज कर पाऊँगा। एक और बात है, लोगों ने पूछा था कि सर्विस कहाँ से कराते हैं, तो सर्विस आप हमेशा शोरूम से ही कराएं स्टार्टिंग में तो, खासकर बाहर आपको भले ही सस्ता पड़ेगा लेकिन शोरूम से कराएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा।
और इसमें इंजन ऑयल भी जो डला हुआ है, वो Royal Enfield का ही इंजन ऑयल डला है, जो Royal Enfield हमें देती है। और क्योंकि बाहर से डलवाने पे शायद वारंटी में भी कुछ असर पड़ सकता है, अगर आगे चल के बाइक में कुछ हुआ तो असर पड़ सकता है वारंटी में, इसलिए मैंने इसमें वही Royal Enfield का ही इंजन ऑयल डला है, Royal Enfield का ही ऑयल फ़िल्टर है। मतलब इसमें अभी तक बाहर से कुछ भी नहीं लगा है इन दोनों एलईडीज़ को छोड़ के। बाकी इसमें सब Royal Enfield का ही है, जो इसका ऑयल फ़िल्टर भी चेंज हुआ है, यहाँ से जो चेंज होता है ऑयल फ़िल्टर ये वाला, ये भी Royal Enfield का ही डलता है। चेंजेस और बाकी इसमें इस आ, मतलब जो रियर ऑयल मास्टर सिलेंडर का ऑयल लेवल था वो भी सही था, फ्रंट वाला जो है उसका भी ऑयल लेवल सही था, तो ये सब चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। स्पीडोमीटर भी मेरा एक्यूरेट ही चल रहा है, बस फ्यूल मीटर का थोड़ा दिक्कत है, और लाइट्स वगैरह भी सही हैं। तो मतलब एज सच मतलब चारों इंडिकेटर के बल्ब भी सही हैं, कोई भी बल्ब मतलब मुझे दिक्कत नहीं आई। रेयर वाला भी सही चल रहा है, मतलब ये रेयर जो है इस बैक वाला, सॉरी बैक बैक लाइट का भी मतलब दोनों ब्रेक वाला दबाने पे जो चलता है वो भी, और ये नॉर्मल ही है, अभी तक ख़राब नहीं हुए हैं ना। मुझे डिस्क से कोई दिक्कत आई है आगे पीछे। स्टार्टिंग में थोड़ा लगता था कि ब्रेक लगने में इशू है, लेकिन फिर वो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चलते चलते थोड़ा सा शायद नया था इस वजह से सही से ब्रेक ना लगता रहा। और एबीएस की वजह से भी होता है कि अब एकदम से पकड़ के ब्रेक तो नहीं लगेगा, थोड़ा तो इधर उधर करके लगता ही है। तो बस इतना ही है, और दिक्कतें नहीं आई कोई मुझे। और एक और बात मैं बोलना चाहूँगा, जो भी लेना चाहते हैं Royal Enfield की कोई सी भी बाइक, तो मैं आपसे बोलूँगा कि आप बाइक लें तो संप गार्ड ज़रूर लगवाएं, संप गार्ड ज़रूर लगवाएं, क्योंकि आपको कलर आप देख सकते हैं, ब्लैक में भी आता है, वाइट में भी आता है। तो मुझे वाइट ज़्यादा अच्छा लगा तो इसलिए मैंने वाइट लगवाया था। ब्लैक भी आता है, जो पूरी मैट ब्लैक वाली लेते हैं वो ब्लैक लगवाएंगे, ज़्यादा अच्छी लगेगी। वाइट भी वैसे अच्छी लगेगी उसके ऊपर, क्योंकि वो पूरा पूरी बाइक वाइट है, ब्लैक है, और सिर्फ वो वाइट तो अलग से हाईलाइट होगा, वो भी अच्छा दिखेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है इंजन को, क्योंकि पत्थर मैंने देखा है बहुत ज़्यादा उड़ उड़ के लगते रहते हैं, और ये पूरा इंजन को बचाता है। अगर कहीं पे आपकी बाइक टच भी होती है ना, तो ये बचा देता है, मतलब किसी ब्रेकर्स पे। तो संप गार्ड तो ज़रूरी लगवाएं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, और मुझे तो अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, और होप करता हूँ आगे भी ना आए, सही से चलती रहे हमेशा तो अच्छा ही रहेगा। बट टाइम के साथ तो आती हैं प्रॉब्लम्स। पाँच साल की इसमें एक्सटेंडेड वारंटी, मतलब पाँच साल की वारंटी है इसकी, और इंश्योरेंस भी टाइम टाइम पे कराता रहूँगा, तो दिक्कतें जो आएंगी अगर टूटने फूटने वाली, वो जो एक्सीडेंटल वगैरह, वो तो नॉर्मल है। तो ठीक है, यहीं पे वीडियो को एंड करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यार, क्योंकि अच्छी अच्छी वीडियोस फिर आगे आती रहेंगी ऐसे ही आप सबके लिए। ठीक है, फिर इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बाय बाय, सब्सक्राइब करके जाइएगा।